नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है हिमांशु और स्वागत करता हूं आपका इस नई वीडियो में। दोस्तों आज मैं आपको native instruments के battery 4 का एक ट्यूटोरियल देने वाला हूं कि किस तरीके से मैं उसको यूज़ करता हूं और आगे आने वाले सॉन्ग्स में भी मैं इसको यूज़ करूंगा तो आपको पता रहेगा कि क्या मैं कर रहा हूं। तो ये वाला वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ये जो बेल का आइकन है इसे दबा दीजिए, क्योंकि मैं Music production से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूँ। साथ ही साथ अगर आप पुराने सब्सक्राइबर हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कर दो, शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ। तो देख लो, battery 4 को मैंने अभी ओपन कर रखा है, देखने में कुछ इस तरीके का दिखता है। जूम करके दिखा देता हूँ। तो ये वाला जो सेक्शन है यहाँ पर आपको किट मिलती हैं और सैंपल मिलते हैं। अभी आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने किट सेलेक्ट कर रखी है। अगर मैं यहाँ पर सैंपल पर क्लिक करूँगा तो ये सारे सैंपल आ चुके हैं। यहाँ पर आपको सारे सैंपल अरेंज मिलते हैं। battery 4 में बहुत सारे सैंपल आते हैं, हर एक जॉनर के आते हैं, तो आप उनको सेलेक्ट कर सकते हो यहाँ से। जैसे मैं यहाँ पर यहाँ पर बीट के ही नहीं, परकशंस के ही नहीं, बहुत सारे सैंपल आते हैं अलग अलग इंस्ट्रूमेंट के। जैसे मैं अभी आपको ड्रम दिखाता हूँ तो यहाँ पर मैंने ड्रम जैसे सेलेक्ट किया तो एक और कैटेगरी आ गई है। अब मैं यहाँ पर किक और बाकी सब जो भी हम यहाँ पर सेलेक्ट करना चाहते हैं तो आप इस तरीके से कैटेगरी कर सकते हो। एक बार हम इसको यूज़ करेंगे तब देखेंगे इनको। तो बाकी यहाँ पर आपको देखोगे तो आपको यहाँ पर पैड मिलते हैं। तो यहाँ पर अभी आप देखो तो बारह गुणा चार, तो ये इस कॉन्फ़िगरेशन में आपको पैड मिल रहे हैं। आप चाहो तो इस कॉन्फ़िगरेशन को चेंज कर सकते हो। यहाँ से सेल मैट्रिक्स में जाओगे तो आपको अभी जो बारह गुणा चार ये वाली मिल रही है, आप इसको फोर बाई फोर भी कर सकते हो। Are you sure? मैंने इसको श्योर कर दिया तो अभी ये चेंज हो गया। अभी आप देख लो कि अभी ये चार बाई चार की मैट्रिक्स बन चुकी है, सेल मैट्रिक्स। तो आप इस तरीके से यहाँ पर अपने सैंपल का जो साइज़ है, ये जो पैड का साइज़ अगर आपको देखने में अजीब सा लग रहा है तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। ये वाला विंडो है, यहाँ पर आप सैंपल एडिट करते हो और ये सारी एडिटिंग के हैं, इफेक्ट्स के, मॉड्यूलेशन के, सेटअप के, एडिटर, मास्टर। तो इसके बारे में मैं अभी देखूंगा। और अभी हमको करना क्या है, जैसे यहाँ पर जो भी किट मिलती हैं आप यहाँ पर किट को सेलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको अलग अलग किट मिलती हैं। एक बार मैं आपको लोड करके दिखा दे रहा हूँ। डबल क्लिक करते हैं तो आपकी किट लोड हो जाती है और अभी मैं इसको प्ले करके दिखाता हूँ आपको। तो यहाँ पर आपको बेस का साउंड भी देखो इसमें किट में लगा हुआ मिल रहा है। आप सभी साउंड आपको यहाँ पर अरेंज मिल रहे हैं। अभी मैं यहाँ पर देखता हूँ तो बहुत सारी किट हैं, देखो जूम करके और दिखा देता हूँ आपको। हज़ारों किट हैं, हज़ारों तो नहीं है लेकिन हाँ बहुत सारी किट हैं। तो यहाँ पर आपको जैसे मैं एब्सोल्यूट किट ये लगा के देखता हूँ।
तो आप इस तरीके से यहाँ पर आपको बेसिकली एक परफॉर्मेंस के लिए भी आप इसको यूज़ कर सकते हो बैटरी को। तो आप कहीं परफॉर्मेंस देने जा रहे हो तो यहाँ पर आप अपने सैम्पल्स को अरेंज कर सकते हो। बहुत सारी अच्छी अच्छी किट यहाँ पर दी हुई हैं। अकॉस्टिक ड्राई किट को देखते हैं एक बार सुन के। तो अलग अलग टाइप की आपको किट मिलती हैं। इनको मैं आपको अभी सभी को नहीं सुनाना चाह रहा, मैं आपको थोड़ा सैम्पल्स और एडिटिंग के बारे में बताना चाह रहा हूँ। आप चाहो तो इसमें अपनी खुद की भी किट ओपन कर सकते हो। तो जैसे मैं यहाँ पर जूम इन करके दिखाता हूँ, यहाँ पर मैं फाइल पर जाके न्यू किट कर देता हूँ और इसको मैं ओके कर देता हूँ। तो अभी मेरे सामने खाली किट आ चुकी है। अब जैसे मैं इसका साइज करना चाह रहा हूँ सेल मैट्रिक्स का फोर बाई फोर का, यस ओके। तो अब देखो यहाँ पर मैं सैम्पल्स पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर अलग अलग सैम्पल्स मेरे को दिखने लग गए हैं। अभी जैसे मेरे को एक किक का सैंपल लेना है तो मैं ड्रम के अंदर जाता हूँ सबसे पहले, और यहाँ पर आप देखो कि मेरे को किक कहाँ पर दिख रहा है। किक यहाँ पर ये दिख गया। तो अब मेरे को अलग अलग सैंपल दिख रहे हैं किक के। एक बार मैं इनको प्ले करना चाहता हूँ, प्ले करते हुए सुनना चाहता हूँ, तो यहाँ पर ये मार्क है, इसको आपने एक्टिवेट कर रखा हो। तो अभी मेरा पहले से ही एक्टिवेट है, आपका नहीं होगा एक्टिवेट, तो आपको यहाँ पर इसको इस तरीके से एक्टिवेट कर देना है। अब हम सुनते हैं। तो जैसे मैं चुनता हूँ और ये अप और डाउन एरो दबाता हूँ, तो मैं अभी बस ये वाला सैंपल यूज़ करना चाह रहा हूँ। तो मैंने इसको ड्रैग कर लिया है सैंपल को इस पैड पर। अब मेरे को जैसे क्लैप का सैंपल देखना है तो मैंने क्लैप को सेलेक्ट कर लिया। तो ये वाला सैंपल मैं यूज़ करना चाह रहा हूँ। बस अभी मैं ये दो सैंपल ही यूज़ करना चाह रहा हूँ। मैं आपको बस एक डेमो दिखाने जा रहा हूँ। तो अभी यहाँ पर आप देखोगे तो जब आपने किक को सेलेक्ट किया है इस तरीके से, ये जो मार्क दिखा रहा है आपने दिखा दिखा रहा है कि आपने पैड को सेलेक्ट कर रखा है। वो आप मेन पर जाओगे तो आपको यहाँ पर सी वन दिखा रहा है, देखो की रेंज, तो ये सी वन पर है। आप क्लैप को सेलेक्ट करते हैं तो ये सी शार्प वन पर है। तो मैं अभी पियानो रोल ओपन करता हूँ तो यहाँ पर सी थ्री है, एफ एल का जो पियानो का सी थ्री है वो यहाँ पर सी वन की तरह काम करता है, और ये सी शार्प। तो मैंने मैंने यहाँ पर सैम्पल्स को अरेंज कर दिया। अब मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ। अब मैं यहाँ पर एक हैट का साउंड और लगाना चाह रहा हूँ, तो मैं यहाँ पर हाई हैट क्लोज को सेलेक्ट करता हूँ। तो ये मैंने ड्रैग कर दिया है। अब ये वाला डी थ्री पर आया होगा, तो अभी सुनते हैं इसको। बढ़िया है, है ना। एक सिंपल हमारी बीट बन गई है। ये बीट हमने हमारी खुद की किट बनाई है। आप चाहो तो ये जो किट है इसको आप सेव भी कर सकते हो, फाइल पर जाके आप सेव कर सकते हो, सेव किट एज। और बाकी अब यहाँ पर मैं आपको और चीज़ें और बताना चाह रहा हूँ। यहाँ पर आप वॉल्यूम एनवलप है, जैसा आपको सीरम में मिलता है, आप इसको एक्टिवेट कर सकते हो। और जो किक है अभी जैसे हमारा हमने यहाँ पर किक सेलेक्ट कर रखी है तो ये किक में वॉल्यूम एनवलप लग रहा है, तो इसमें हम देखते हैं साउंड को चेंज करके। तो आपने देखा इस वॉल्यूम एनवलप से थोड़ा सा जो हमारा किक का ट्रांजिएंट है वो अफेक्ट कर रहा है। जब मैं इसको इस तरीके से पीछे कर दे रहा हूँ तो यहाँ पर ट्रांजिएंट अफेक्ट कर रहा है। आप चाहो तो इसको बंद भी कर सकते हो, यहाँ से कहीं भी आपको ज़रूरत पड़ सकती है, आप इसका यूज़ कर सकते हो। अब जैसे मैं यहाँ पर पिच एनवलप है इसको करूँगा तो यहाँ पर पिच चेंज हो जाएगी। ऐसे ही यहाँ पर यहाँ पर एक चीज़ और इम्पॉर्टेंट है, वो है यहाँ पर वॉल्यूम लेवल। अगर आपको वॉल्यूम लेवल चेंज करना है कोई भी सैंपल का तो आप यहाँ पर वॉल्यूम लेवल यहाँ से चेंज कर सकते हो। अभी यहाँ पर देख सकते हो माइनस पॉइंट वन डी बी हो रहा है, तो डबल क्लिक करने पर ये माइनस सिक्स पर आ जाता है। और अभी मैं इसको ज़ीरो पर कर देता हूँ, शिफ्ट दबाते हुए मैं इसको ज़ीरो पर ले गया हूँ और ये ज़ीरो पर आ गया है। तो यहाँ पर एक वेलोसिटी का आपको और फंक्शन मिलता है। तो आप जब कीज़ को प्ले करते हो और अपने मिडी कीबोर्ड पर, तो उसकी वेलोसिटी अगर डिफरेंट होती है तो साउंड भी यहाँ पर डिफरेंट आता है। आप चाहो तो अगर आपने ज़ीरो परसेंट कर दिया तो जो ओरिजिनल साउंड है वो ही प्ले होगा, आपकी वेलोसिटी अगर चेंज हो रही है तो नहीं होगा चेंज। तो, तो ये आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट रह सकता है यहाँ पर। अब आप देखोगे यहाँ पर आपको कुछ इफ़ेक्ट्स भी मिलते हैं, सैचुरेशन, लो फाई, फिल्टर, कंप्रेसर और ये है ट्रांजिएंट मास्टर, शायद मेरे को देखना पड़ेगा, ये ट्रांजिएंट से रिलेटेड है ये वाला, है ना। तो आप चाहो तो इनकी जो सीरियल है, सबसे पहले सैचुरेशन अप्लाई हो रहा है, सैचुरेशन को एक्टिवेट कर सकते हो आप, इनको चेंज भी कर सकते हो इनका जो सीरियल है। अभी मैंने लो फाई वाले को पहले कर दिया, लेकिन मैं अभी इनको नहीं लगाना चाह रहा। ऐसे यहाँ पर मॉड्यूलेशन है और मॉड्यूलेशन में भी आपको इफ़ेक्ट्स मिलते हैं। और सेटअप पर अगर हम जाते हैं तो यहाँ पर आपको वेलोसिटी पर किस तरीके से रिएक्ट करवाना है साउंड को, ये सभी चीज़ें मिलती हैं आपको। तो ज़्यादा इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। हाँ, यहाँ पर एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, जैसे मैं आपको हेड का साउंड सुना रहा हूँ अभी, तो अभी मैं हेड का साउंड प्ले कर रहा हूँ तो यहाँ पर हेड का साउंड एक बार प्ले हो रहा है। देखो अब जब आप ट्रैप टाइप का म्यूज़िक बनाते हो तो आप चाहते हो कि आपका जो हेड का साउंड है वो बार बार प्ले हो, है ना। तो यहाँ पर आप आर्टिकुलेशन में जाकर इसको एक्टिवेट कर सकते हो। अभी यहाँ पर आप इसकी स्पीड को चेंज कर सकते हो। यहाँ पर आर्टिकुलेशन में भी दो तीन मॉड्यूल दिए हुए हैं, देखो काफ़ी सारे मॉड्यूल दिए हुए हैं। जैसे मैं रोल वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ, अब मैं हेड को प्ले करता हूँ, तो आप यहाँ पर इसको चेंज कर सकते हो। आप ऐसा कर सकते हो, हेड के मल्टीपल पैटर्न बना सकते हो। जैसे मैंने अभी यहाँ पर कॉपी सेल कर लिया और पेस्ट कर दिया। तो यहाँ पर अब इस वाले जो की जो वैल्यू है यहाँ पर आर्टिकुलेशन की वैल्यू मैं चेंज कर देता हूँ, ट्वेंटी कर दिया। तो अभी हम सुनते हैं और स्पीड और बढ़ानी है मेरे को। तो यहाँ पर इस तरीके से आपको फ़र्क दिख रहा है, ये थोड़ी सी स्पीड इसकी तेज़ हो गई है। तो यहाँ पर आप आर्टिकुलेशन को यूज़ कर सकते हो। ये है मिडी इको का, तो ये एक तरीके से डिले का जैसा वर्क करता है। ह्यूमनाइज का भी फंक्शन है जो अपने आप थोड़ा वैल्यू उसको रैंडमाइज कर देगा। तो आप यूज़ करके देख सकते हो। यहाँ पर यहाँ पर आपको एडिटर दिया हुआ है। और एक बात और इसमें इंपॉर्टेंट है, सपोज़ करो मैं क्लैप में लेयरिंग करना चाह रहा हूँ, अभी क्लैप का एक ही साउंड आ रहा है और मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर कोई और स्नेयर का साउंड और जोड़ना चाह रहा हूँ। तो मैंने जैसे यहाँ पर स्नेयर को सेलेक्ट कर लिया, तो ये वाला जैसे साउंड है मैं इसको यूज़ करना चाह रहा हूँ। तो यहाँ पर एक आपको दिख रहा है साउंड, मैं यहाँ पर इसको ड्रैग कर सकता हूँ। तो अभी मैंने जब ये ड्रैग कर दिया तो अभी यहाँ पर जो क्लैप का साउंड है उसके साथ ये रिम का साउंड और आ रहा होगा। मैं आपको एक बार सोलो करके दिखाता हूँ। एक बात और है, ये जो हेड का साउंड है इसमें मैंने जो आर्टिकुलेशन लगाया था इसको मैं बंद कर देता हूँ। अब मैं आपको एक बार ये क्लैप का साउंड सुनाता हूँ। तो यहाँ पर आपको अब भी रिम का साउंड भी सुनाई दे रहा है। तो यहाँ पर आप देखो, एक बार मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर आप सेलेक्ट करते हो तो ये तो आ गया आपका क्लैप का साउंड, ये आ गया आपका रिम का साउंड। देखो एडिट रेंज में, तो आप इसको भी एडिट कर सकते हो। यहाँ से आप चाहो तो इसकी जो सैंपल की लेंथ है आप इसको कम ज़्यादा कर सकते हो इस तरीके से, तो ये कर सकते हो। बाकी आप चाहो तो यहाँ पर वेलोसिटी की तरह भी इसको अरेंज कर सकते हो। हायर वेलोसिटीज़ पर अगर आप चाह रहे हो कि आपका क्लैप का साउंड प्ले हो तो आप इस तरीके से कर सकते हो सेट इनको। और ये तो अभी लोअर वेलोसिटीज़ पर हो गया क्लैप का साउंड, तो ये भी आप इस तरीके से भी सेट कर सकते हो। एफपीसी में भी ऐसा फंक्शन आता है, ये मैंने आपको करके बताया हुआ है एफपीसी में भी। आप एक बात और है, अभी जैसे कई बार क्या होता है आपको मिक्सिंग में परेशानी आती है ऐसे इंस्ट्रूमेंट में, बैटरी में, कि इसमें सेपरेट मिक्सर तो आपको मिलता नहीं है, है ना, तो आपको सेपरेट मिक्सर देना है। अभी जैसे मैं आपको दिखाऊं तो अभी क्या हो रहा है, देखो एक ही मिक्सर में आउटपुट आ रहा है। अब आप चाहते हो कि इसको अलग-अलग मिक्सर में आपको आउटपुट भेजना है, तो आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको सेटिंग पर जाना है और सेटिंग में इस वाले मार्क पर जाना है, प्रोसेसिंग पर जाना है और यहाँ पर आप देखो सबसे पहले आपको ये रीसेट वाला ऑप्शन है, इसको दबा देना है, फिर ऑटो मैप अप कर देना। तो यहाँ पर आपको देखो बी फोर लिख रहा है और एस टी वन टू एक तरीके से यहाँ पर चार मिल रहे हैं, उसके बाद सारे मोनो मिल रहे हैं। तो इसके बारे में मैं अभी आपको डिस्कस करने वाला हूँ। तो यहाँ पर होता क्या है कि इसमें मास्टर में जाते हैं तो हमको बस मिलती हैं, चार बस मिलती हैं। उसके, उसके अलावा आप चाहो तो सोलो भी भेज सकते हो। तो अभी आप चाहते हो कि जैसे आपको का क्लैप और ये हेड का साउंड है। मैं ये अगला वाला हटा दे रहा हूँ जिसको मैं अभी यूज़ नहीं कर रहा हूँ, इसको मैंने हटा दिया। तो आप चाहते हो क्लैप और हेड को आप एक साथ रखना चाह रहे हो मिक्सर में, ताकि आपको वॉल्यूम लेवल इनका चेंज करना हो या कुछ भी एडिटिंग करनी हो तो आपको दिक्कत नहीं आए। तो आप यहाँ पर राइट क्लिक करिए और आउटपुट करके आप बस में, बस वन में जैसे मैं इनको भेज रहा हूँ, तो अभी मैंने इसको भी बस वन में भेज दिया। अभी आप देख सकते हो यहाँ पर ये मास्टर में जा रहा था, डायरेक्ट दिख रहा है। अभी मैं इसको बस वन में भेज दिया। तो अभी मैं आपको मास्टर वाली टैब में जाके दिखाता हूँ। तो अभी आपको यहाँ पर हेड और क्लैप का और रिम का साउंड सुनाई देगा। तो अभी जो हमारा ये साउंड है क्लैप किक का, वो डायरेक्टली मास्टर में जा रहा है, ठीक है। और यहाँ पर भी आप देख सकते हो, अगर मैं इसमें मेन में आता हूँ एक बार, अगर मेरे को क्लैप में क्लैप क्लैप वाला जो पैड है इसमें थोड़ा सा रिवर्ब डालना है, तो आप देखो यहाँ पर मैं रिवर्ब वाली यहाँ पर एक रैक बनी हुई है, वो मास्टर में जाके दिखाता हूँ मैं आपको। ये रही वो रैक रिवर्ब और डिले की। तो आप यहाँ पर रिवर्ब देखोगे तो आपको दो टाइप का रिवर्ब मिलता है। आप इनकी सेटिंग यहाँ पर चेंज कर सकते हो। ये इतना ज़्यादा अफेक्टिव रिवर्ब नहीं है जितना आपको आपके थर्ड पार्टी प्लगइन्स में मिलता है। हाँ, बस ये कि आपका काम चल जाएगा। तो अभी जैसे आप देख सकते हो मेरे को क्लैप में अगर रिवर्ब डालना है तो मैं इसको क्लैप को सेलेक्ट करता हूँ मेन पर जाके, और यहाँ पर सेलेक्टेड है ऑलरेडी, और मैं यहाँ पर आप देख सकते हो रिवर्ब, इसमें थोड़ा सा रिवर्ब डाल दूंगा। आप सुनते हैं इसे तो आपको साउंड सुनाई दे रहा होगा। ऐसे मैं हेड पर डालना चाह रहा हूँ तो हेड पर मैंने डाल दिया है, और थोड़ा सा मैं हेड पर डिले डालना चाह रहा हूँ तो तो आपको अभी हेड के साउंड में हल्का सा डिले सुनाई दे रहा होगा। तो आप इस तरीके से यहाँ पर इफ़ेक्ट्स भी डाल सकते हो। बाकी आपको यहाँ पर कंप्रेसर ये सारी चीज़ें मिलती हैं। अब जैसे मैं यहाँ पर कुछ चेंज करके देखता हूँ, लिमिटर लगा के देखता हूँ एक बार, तो आप देखो ये जो अभी मैंने यहाँ पर लिमिटर लगाया है ना, ये बस वन में लिमिटर लग रहा है। तो आप चाहो तो इनको एक साथ प्रोसेस कर सकते हो। जो अभी जैसे मैंने यहाँ पर क्लैप और हेड का साउंड लगाया है, इसको अगर मैं एक साथ प्रोसेस करना चाह रहा हूँ तो आप इनको यहाँ से प्रोसेस कर सकते हो एक साथ। अभी मैं एक चीज़ और आपको बताना चाह रहा हूँ यहाँ पर कि यहाँ पर फ़िल्टर में आप देखोगे तो फ़िल्टर को एक्टिवेट कर दोगे तो आप इस यहाँ पर लो कट और हाई कट कर सकते हो, पर्टिकुलर जो आपने पैड सेलेक्ट किया हुआ है। तो जैसे मेरे को हेड और क्लैप में लो कट करना होता है तो मैं यहाँ से कर सकता हूँ इसे। तो आपको एक ही अभी यहाँ पर हेड सेलेक्टेड है तो हेड में आप अगर आप चाहते हो कि अभी मैंने ये सेलेक्ट कर लिया डबल, अब मैं ये चाहता हूँ कि 250 से नीचे का साउंड कट जाए, तो यहाँ पर 250 का अब ये लो कट हो चुका है। ऐसे क्लैप में भी कर सकते हो आप। क्लैप में जैसे मैं चाह रहा हूँ कि 150 से नीचे का साउंड कट जाए, तो देखो यहाँ पर ये एक तरीके से EQ की तरह यहाँ पर ये फ़िल्टर मैंने अप्लाई कर दिया है। यहाँ पर ये आपका जो सैंपल है उसको स्ट्रेच करने के कुछ कैलकुलेशन है जिनको मैंने अभी यूज़ नहीं किया है पूरे सही तरीके से, लेकिन ये काम कम ही आता है हमारे। जब साउंड को हम स्ट्रेच करते हैं तब ज़्यादा हमारे काम आता है ये। तो अभी मैंने साउंड स्ट्रेच करके नहीं देखा है इसमें। यहाँ पर आपको ट्यूनिंग करने का भी ऑप्शन मिलता है, अगर आपका सैंपल अनट्यून्ड है तो आप यहाँ पर इसको ट्यून कर सकते हो। अभी आप जैसे देख रहे हो यहाँ पर क्लैप का साउंड है, है ना, और अभी मेरे को यहाँ पर रिम के साउंड में जाना है। यहाँ पर ये दिखा रहा है वन बाई टू, मतलब मैंने दो सैंपल यहाँ पर लेयरिंग में यूज़ किए हुए हैं, तो मैं यहाँ से भी चेंज कर सकता हूँ। और यहाँ पर इसकी पैनिंग और ये है पोलरिटी चेंज करने का ऑप्शन एल और आर, तो यहाँ पर मैं ये सब चीज़ें कर सकता हूँ। इसमें कंप्रेसर का बेसिक ऑप्शन है ये यहाँ पर। तो बेसिकली ये है हमारा बैटरी का लगभग एक गेटिंग स्टार्टेड वाला ट्यूटोरियल। आप चाहो तो इसमें अपने सैंपल्स भी ड्रैग कर सकते हो, इन ये जो आपके पैड हैं इनमें अपने सैंपल ड्रैग कर सकते हो और ये किट आप सेव कर सकते हो। तो बहुत ही हैंडी रहता है। इसमें काफ़ी अच्छी किट बनी हुई आपको जो मिलती हैं, बॉलीवुड में डायरेक्टली यूज़ होती हैं इसकी किट बनी हुई, तो आपको काफ़ी जगह इसकी किट मिल जाएंगी। एक तो एबल्टन लाइव में बहुत सारी किट आती हैं, दूसरा इसके अंदर आपको बहुत सारी किट मिलती हैं। तो आप देखो, अगर मैं दिखाऊं तो नीचे चलते चलो चलते चलो किट इसकी ख़त्म नहीं हो रही हैं। तो बहुत सारी किट हैं और बहुत सारे सैंपल हैं, तो आप चाहो तो इसका यूज़ कर सकते हो अपने music production में। I hope आपको ये ट्यूटोरियल अच्छा लगा हो battery 4 का, और काफ़ी चीज़ें समझ में आई हों, क्योंकि मैं इसको आगे यूज़ करने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना और शेयर करना इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ। मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए। Take care, bye bye.